नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं दख़बरदार नियूज चले बढ़ते हैं आज की खास ख़बर क्यों बांगलादेश से पती सौरब कांथ तेवारी के लिए भारत आने वाली सोनिया अक्तर की कहानी बांगलादेशी नागरिक सौनिया अक्तर ने भारत के सौरब कांथ तेवारी से 14 अपरेल 2021 को शादी की थी सौनिया का रोप है कि तेवारे बांगलादेश में पतनी और पुत्र को छोड़ कर भारत लोट गई है अब अपने पती को दोबारा पाने के लिए सोनिया ने भारत में फुलिस से मदद की गोहार लगई है सौरब कांथ तेवारी ने BBC बांगलादेश में रहने के दोरान सोनिया ने उनसे जबरण शादी की थी दूसरी और सोनिया अक्तर का आरोब है कि धाका में नोकरी के दोरान तेवारी ने उसे जूट बोर कर और बहला फुसला कर शादी की है सोनिया अक्तर के वकील ने BBC को उस दमपत्ती और उनके बच्चे की कई तस्वीरे भेजी है इसके साथ ही तीवारी के धर्म परिवर्तन और शादी के काज़ात भी भीज़ी है सोनिया ने पुलिस की समक्ष अपने बयान में कहा है कि करीब तीन साल पहले सौरब कांतेवारी के साथ उनकी शादी हुई थी लेकिन वे पतनी और संतान को ठाका में छोड़ कर भारत लोट गए है पुलिस के मुताबिक अपनी पती को दोबारा पाने के लिए सोनिया वैद पासपोर्ट और वीजा लेकर भारत आई है नौइडा के आतरिक पुलिसायोक्त यानि मध्यपरदीस नौइडा राजीब दिख्षुत ने पत्रकारों को बताया है उस बांगलादीस की नागरिक ने महिला थानी में दर्ज अपनी शिकायत में कहा है कि यहां सूरजपुर इलाके के रहने वाली सौरब कांतेवारी के साथ उसकी शादी हुई है उसके बाद वो धाका छोड़ कर भारत लोट आई महिला के मुताबिक पहले ही तेवारी की शादी हो चुकी थी राजीब दिक्षित ने बताया कि उस बांगलादेशी महिला ने अपने और अपने पुत्र का वीजा, पासपोर्ट और नागरिकता पहंचान पत्रे की प्रतियां भी पुलिस को सौपी है काउगजाद देखने के बाद प्रतम दरश्ट्या लगता है कि उनकी शुआदी बांगलादेश में हुई थी इस मामली की जाच और आगे की कारेवाई का जिम्मा सहय कायोक्त यानि महिला और बाग सुरक्षा को सौपा गया है BBC बांगला ने सोनिया अक्तर के वकील और सौरफ का अंतिबारी से बात की है मुझे फसाय गया है सौरफ अपनी कहानी बताने के दोरान दावा कर रहे थे कि उनके पास समाम सबूत है और बीबीसी को वे सब सौपेंगे लिकिन बार बार याद दिलाने और वाटसेप के जरिये संदेज भीजने के बावजूत उन्होंने अब तक कोई सबूत नहीं दिया है तीबारी ने सोनिया अक्तर और उसके परिवार के खलाफ कई आरोप लगाए है वे आरोप लगाते हैं मेरा धर्म परिवर्तन कर जबरंश्वादी कराई गई है सौनियों और उसके परिवार ने मुझसे लाकों रुपे लिये हैं और अब भी एक करोड रुपे की मांग कर रहे हैं ति बारी बताते हैं कि ढाका में नौकरी के दोरान सोनिया के साथ उनका परिचह हुआ था वे कहते हैं वे मार्केटिंग के किसी काम के सिलस्ले में मेरे दफतर में आई थी लेकिन तब हमारे दफतर को उस चीज की जरूत नहीं थी लेकिन उसके बाद वेब उसे नजदीकी बढ़ाती रही फोन पर संपर्क करती रही वेब मैसेज भेजती थी और फोन करती थी उसके बाद घर भी आने जाने लगी उसके बाद मुझे डरा धमका कर धर्म परिवर्तन कर श्वादी कर दी गई खबरों में अब तक ले बस इतना ही फिर होगी आपसे मुलाकात एक ऐसे ही खास खबर के साथ तब तक ले नमस्कार और देखते रहें दखबरदार न्यूज